नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपकी दोस्त नीलम सर्मा और आप देख रहे हमारा यूट्यूब चैनल ग्यान सागर कील मौासों का चैरे पर होना एक सामानने बात है लेकिन इनकी वज़े से चैरे पर काले निशान पढ़ जाते हैं जिससे चैरे की सुंदरता छिन जाती है जो लोग गर्मी से में बाहर निकलते हैं उनको पसीने के कारण ज्यादा कील मौासों की समश्या का सामना करना पड़ता है आईए जानते हैं गर्मी में कील मौासों से निपटने के कुछ घरेलू लेकिन कारगर उपायों के बारे में पहला उपाय दही में चावल का आटा मिलाकर लगाए तो मौासे काफी जल्दी ठीक हो जाते हैं अगला उपाय मौासे हो तो नित्य ककड़ी का रस पिए अगला उपाय, नीमू के रसकों 4 गुना ग्लिसरीन में मिलाकर चैरे पर अगने से कील मुह सी दूर हो जाते हैं एक चम्मच गरम दूध पर जमने वाली मलाई पर नीमू निचोड़कर चैरे पर मलने से मुह सी दूर हो जाते हैं अगला उपाई नीमू निचोड कर चैरे पर मनने से मुहा से दूर हो जाते हैं नीमू और गुलाब जल समान मात्रा में मिला कर लगाने से मुहा से ठीक हो जाते हैं अगला उपाई संत्रे के सूखे छिलके पीस कर चैरे पर मनने से मुहा से ठीक हो जाते हैं दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस चैनल पर बिमारियों के सम्मन में नए नए वीडियो लाते रहते हैं यदि आपको किसी अन्य बिमारी के बारे में अधिक जानकारी चाहिए तो उपर बने आई बटन पर क्लिक करें अगला उपाई मसूर की दाल इतने पानी में भिगोएं कि वह भीग कर उस पानी को सोख ले फिर उसे पीस कर दूद में मिलाकर सुबह साम दो बार चैरे पर लगाएं रात को सोते समय जाइफल और काली मिर्च को कच्चे दूद में पीस कर चैरे पर लगाएं अगला उपाई जाइफल दूद में गिसका लगाने से मुहासे व काले दब्बे ठीक हो जाते हैं दोस्तों अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ और अन्य उपायों के बारे में तो दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो यदि आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और सेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नहीं हैं तो अमारे चैनल ग्यान सागर को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे की आपको नहीं नोटिफिकेशन मिलते रहें धन्यवाद दोस्तों